नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रिया, स्वागत करती हूँ आपका Decode Exam के Daily Current Affairs की Class में दोस्तों, आज हम अपनी Current Affairs की Class में डिस्कस करेंगे 1 July से Related Current Affairs को तो चलिए दोस्तों, जल्दी से आप सभी लोग Session से जड़ जाएए, Session को Share कर दे आप सभी लोग और जैसा कि मैं उमीद कर रही हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे से होंगे और अच्छे से अपनी preparation कर रहे होंगे और साथ ही देखते देखते देखे जून निकल गया और आज जुलाई स्टार्ट हो गई और आपके सामने एक नया महीना सुरू हुआ है तो उमीद कर रही हूँ कि इस महीने आप लोग अच्छे से अपने पूरे sellables को अच्छे से revision करेंगे ठीक है और साथ ही साथ अपनी short notes भी बनाएंगे और daily current affair की class को regular follow करिए उसकी जो PDF आपको provide की जाती है उसको download करके उसको आप लोग उसका short notes बनाकर की revision करिए आपसे मैं यही उमीद करती हूँ तो चली दोस्तों start करते अपनी class class start करूँ उसके पहले कहना चाहूँगी कि जल्दी से channel को subscribe कर लीजे और bell icon को press कर लीजे इससे आपको channel से related हर class की वीडियो का proper notification मिलेगा और आपकी कोई भी class miss नहीं होगी start करते हैं अपनी class और सबसे पहला आज का हमारा प्रशन है दोस्तों की हाली में कहां दो द्वीसी हैमिश मत महसव मनाया गया है तो हैमिश मत महसव जो की एक ध्यान रखेगा ये लद्दाक में मनाए जाने वाला दोस्तों महसो है हैमिस मठ महसो और इसका आयोजन लद्दाक में किया गया है ठीक है correct answer is B ठीक है तो लद्दाक में दो द्विसी हैमिस मठ महसो बड़े धार्मी कुसा और उल्लास के साथ मनाए गया देखे इसे हैमिस मट मोसो जो है इसको अन्य नाम से भी जाना जाता है इसे हैमिस तेशु के नाम से भी जाना जाता है और ये देखे ये लद्दाक में मनाय जाने वाला एक वार्शिक कारिक्रम है और ये देखे किसकी जैनती के उपलक्ष मनाय जाता है दोस्तों तो ये जो ह का आयोजन किया जाता है दोस्तों मुखोटा निलते का आयोजन किया जाता है थक्का यानि की भित्ती चित्र क्या होता है भित्ती मतलब होता है दिवाल दिवालों पर जो चित्र की प्रदर्शनी होती दोस्तों उसका आयोजन किया जाता है इस हैमिस मट महसो के दोरां ठीक है अम्बू बाच्ची मेला या फिर बीजिंग उस्व इसका आयोजन असम में किया जाता है असम में देखे अन्य उस्व भी मनाया जाता है जैसे कि भूगा भीहु जिसे हम रोंगाली भीहु के नाम से या फिर कॉंगाली भीहु के नाम से जानते है ये भी असम में मनाया जाता नुआ खोई तहवार ये देखे नुआ खोई तहवार जो है इंपॉर्टेंट एक्जामे भी पूछा गया आपसे ये देखा जटोड़ी सावे मनाये जाता है वही देखे दोस्तों यहाँ पे तो ये ओडम ठीके और परिपली गज मेला ये केरल में आयजित होने वाला तहवार है वही बात करें खीर भवानी मेला जो कि जम्मू कश्मीर में आईजित होता है तेलंगाना में देखें बाथु कामा बुनालू तेहवार ये तेलंगाना में आईजित होने वाला तेहवार है वहीं बात करें लाई हरा ओबा आदे के खर्ची पूजा के बारे में हम लोगों ने दोई दिन पहले चर्चा किया था जो कि तरिपुरा में मनाये जाता है नागालेंड में देखा जातों मौसूत सो और फिर हांडविल तैवार ये नागालेंड में आईजित होने वाले तैवार है फेस्टिबल है तो दोस्तों ये था कुछ महत्वपुर तैवार उत्सों जो हमारे विभिन हमारे देश के विभिन राजियों में मनाये जाते हैं जो आपके एक्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है इसी के साथ आपने अगले प्रशनी की तरफ बढ़ते हैं तो दोस्तों अगला प्रशन है कि हाली में किस ठीक हाली में बिश्व आर्थिक मंच जवारा जारी उर्जा संक्रमड सूझकांग में भारत का क्या अस्थान है तो देखा जाए अभी जो है ये रिपूर्ट जो ज को देखते हैं तो देखा जाए यह वर्ल्ड एकोनामिक फोरम के द्वारा एनर्जी ट्रांजिक्शन रिपूर्ट जो है इंडेक्स जो है यह जारी किया गया है और इस रिपूर्ट में भारत जो है इस साल 2023 में 67 अस्थान पे है इस सूझकांग की बात किया जाए तो यह ए देखा जाए टोटल जो है कंट्री में 120 देशों को सामिल के आगया है सुईडेन के बाद देखा जाए तो डैनमार्क है फिर नावर्वे है फिर फिनलेंड है और फिर स्विजलेंड है देखा जाए सिर्स दस पर एक मात्र सिप जी 20 देश है जिसका नाम है फ्रांस ठीक है कि ग्यारवे अस्थान पर जाया थो यह वहीं से मेश्यमिय हैं और फूर राज नीटि स स्थिर्ता के बीच गलोगल एंर्जी टरांसिशजन धीमा ध्यां रखेगा लेकिन भारत की बारें में देखा जया जाए कि भारत है में अभ्य उन देशो वी से है सिर्टार किये है तो उर्जा संक्रमण के छेतर में, सुशकाम देखे क्या कहता है कि भारत एक मातर प्रमुखर्थ विवस्ता है, जिसमें सभी आयामों में उर्जा परिवर्तन की गती तेज हो रही है, तो उर्जा परिवर्तन की गती हर आयामों में तेज हो रही है, कहां पर दोस्तों भारत म तो 12 से समंदित एक कुछ महत्व पुर्तत थे इस रिपोर्ट में कही गई है चुकि ये रिपोर्ट बिश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जाता है और बिश्व आर्थिक मंच की जो अस्थापना हुई थी वो 24 जनवरी 1971 में हुई थी जिसके अध्यक्ष है वो ग्रेट ब्रेंडे जो है इसके अध्यक्ष है और ये देखे आपके सामने ये रिपोर्ट है ठीक है एनर्जी ट्राजिशन की रिपोर्ट आपके सामने है ध्यान रखेगा ये टॉप 10 5 कंट्री बिल्कुल आपको याद होना चाहिए जिसमें से स्वीडेंड, डेनमार्ग, नौर्वे, फिनलेंड, ठीक है, स्वीजरलेंड ये टॉफ ने जो है 5 कंट्री है भारत का जो है अस्थान 67 अस्थान पे ठीक है अगले प्रश्नी की तरब बढ़ते हैं अगला प्रश्नी है कि निमलिखित में से किस देश ने 64 वी वैश्विक पर्यावरण सुविधा परिशत की बैठक की मेजबानी की है किस देश ने किया है दोस्तों ये किया है ब्राजील ने ठीक है तो 64 वी वैश्विक पर्यावरण सुविधा परिशत की जो बैठक की हुई है वो ब्राजील में आयजित की गई है बैटक में देखा जाए शाशी निकाय ने जलवायो जय विवित्ता और प्रदूसर संकट से निपटने के लिए 1.4 बिलियन डॉलर के पैकेज को मंजूरी दिया है तो 1.4 बिलियन डॉलर का जो पैकेज को मंजूरी दिया गया है वो जलवायो जय विवित्ता और प्रदूसर जो संकट है उससे निपटने के लिए दिया गया है इसमें से जय विवित्ता पर देखें कितने डॉलर खर्च के जाएंगे तो 653 मिलियन डॉलर खर्चेज गया जाएंगे इससे देशों को अपनी रास्टी जय विवित्ता रणनीती और कार्य योजनाओं को अधतन करने में म जत मिले गा यह फंडिंग 136 देशों को सहाधा प्रदान करेगी प्रजाति और निवास अस्थानों के नुकसान से निपडने के लिए कारवाई पर केंद्रिथ होगा यह जू फंदिंग हुई है दोस्तों इह 106 देशों 136 देशों को सहाधा आर्थिक सहाधा प्रदान करे वही 12% भूमी छरड के लिए और 11% अंतररास्ती जल के लिए जो है वो अवन टिप किया जाएगा ठीक है यह जिस ध्यान रखेगा अब आप मुझे बताइए कुन्मिंग मॉन्ट्रियल जो घोश्रा पत्र है दोस्तो डिक्लिरेशन है यह किस कॉंफरेंस और पार्टी से सम्म हमारे में बताइए ठीक है चलिए दोस्तों अगले प्रशनी की तरफ बढ़ते हैं अगला प्रशना है हमारा की किस राज्य सरकार में सेमी कंड़क्टर असेंबली और परिक्षर सुविधा अस्थापित करने के लिए माइक्रॉन टेक्नलोजी के साथ समझ हो था ग्यापन मैक्रा टेक्नलोजी अमेरी की बेस्ट टेक्नलोजी है और किस राज्य ने किया है इसके साथ समझ हो था दोस्तों करडा टक की या राज़स्थान ने की आ तो में कि मैंन और दोस्तों कर्यांशा कर्णने किआ semiconductor assembly और परिच्छर सुभिदा स्थापित करने के लिए अमेरिका चिप निर्माता firm Micron Technology के साथ समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षय किया तो देखा जाए गुजरात राजी सरकार जो है कि सेमी conductor assembly और परिच्छर सुभिदा स्थापित कर रही है अहमदाबाद जिले में और इसके लिए इसने अमेरिका की चिप फर्म कंपनी है जिसका नाम है Micron Technology उसके साथ जो है समझोता ग्यापन किया है इस समझोते के तहट देखा जाए तो केंद्र सरकार जितना भी यहां पर जो खर्चा आ रहा है दोस्तों इस पूरे ठीके प्लांट को स्थापित करने में सेमी कंडेक्टर जो है सम्बली को स्थापित करने में इस जो केंद्र सरकार जो है Micron Technology को कुल परियोजना लागत का लगभग 50% क्या करेगी विप्तिय साहता प्रदान करेगी ठीक है Micron Company की बात क्या जाए टेकनलोजी के जो CEO है वो है संजय मनहुत्रा और इसका जो मुख्याले है वो है बोईस ठीक है इडा हो संयुक्तराज अमेरिका में इसका मुख्याले है अगली प्रशनी की तरब बढ़ते हैं अगला प्रशन है की भारत की पहली हाईडोजन 440 ट्रेन किस राज्जी से चलेगी किस राज्जी से सलेगी दोस्तों ये चलेगी डी हर्याना से ठीक है तो भारती रेल्वे की बहु प्रतिक्षित हाइड्रोजन ट्रेन जो है यह अगले साल यानी की 2024 तक हर्याडा के जिन्द जिल्ले से ठीके जिन्द से यह रवाना होगी इसकी जो घोश्रा किया गया है उत्तर प्रदे माफ करीगा उत्तर रेलवे के महा प्रवंदर जिनका नाम है सुभन चौधरी उनके द्वारा कि जिन्द से भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन का क्या किया जाएगा संचालन की आ जाएगा हाइड्रोजन ट्रेन की बात किया जाए दोस्तों तो यह हाइड्रोजन इधन सेल पर चलती है यह ट्रेन मूल रूप से और यह इधन जो है इधन सेल किस से मिलकर के बनता है त तुर्ण चैनल संचाली सेंपिल्य प्मठाइन या था हाइड्रोजन से चंजाली दुनिया की पहली ट्रेन ठीक है ध्यान रखेगा चलिए आप मुझे बताईए उत्तर रेलवे का मुख्याले कहां पे है ठीक है जो अभी हम लोगों ने देखा उत्तर रेलवे के जो महा प्रवंदक है सोवन चौधरी आप मुझे बताईए कि उत्तर रेलवे का मुख्याले कहां पे है अगला प्रशन है दोस्तों की हाल में किस राजी के साथ उत्पादों को भगोलिक संकेतक टैग मिला है तो किस राजी के साथ उत्पादों को ठीक है भगोलिक संकेतक जी आई टैग मिला है ये मिला है दोस्तों उत्तर प्रदेश ये कुश्चन अपने आपे करेंड होने के साथ यूपी स्पेशल भी हो जाता है तो जैसा कि उत्तर प्रदेश अपनी संब्रिद्ध है सांस्कृतिक विरासत के लिए और इतना ही निजो पारंपरिक स्चल्प के लिए काफी जादा प्रसिद्ध है उत्तर प्रदेश और हाली अगरेक भोगोली निजो यह रिजिस्ट्री के द्यक्स्केंट विए इनिजो मेANS जरूए दृदक बारे में इनके बारे में बात कर लेते हैं सबसे पहले बात करते हैं अम्रोहा ढोलक की अम्रोहा ढोलक देखे एक प्राकृतिक लकडी से बना हुआ ये एक वाधियंत्र है और इसके निर्मार में आम, कटहल, शागोन इन लकडियों का इस्तमाल किया जाता है वहीं बात करें बागपत home furnishing इसे हम घरेलू साथ सज्जा के लिए इस्तमाल करते हैं ठीक है ये बागपत और मेरट अपनी विसिस्ट हद करगा घरेलू साथ सज्जा उत्पादों के लिए सूप्रसिद्ध है बुनियादी प्रक्रिया में सूती धागों का उपयोग किया जाता है और इसका मुख्य रूप से करगे पर किया जाता है ठीक है इस्तमाल वहीं बात करें बारा मंकी हद करधा उत्पाद की तो ये बारा मंकी जो की लखनों में है बारा मंकी और इसके आसपास के छेत्रों में 50,000 से अधिक बुनकर और 20,000 हस्त करगे यहाँ पर हैं कालपी हस्त निर्मितकागज का निर्माळ के लिए जाना जाता है कालपी किस रिए जाना जाता हैndra अव्यात उस से पीछा जाता है वहीं महोबा गोरा पत्थर हस्ते सिल की बात क्या ज़े तो इसका इसमें इस्तमाल क्या गए जो पत्थर होता उसका वज्यानिक नाम देखे किया है पाईरो फ्लाइट स्टोन और यह एक नरम और चमकदा सफेद रंग का पत्थर होता है जो मुखी रुप से इसी छेतर में महोवा वाले छेतर में पाया जाता है मेन पूरी तारकशी की बात किया जाए तो मेन पूरी तारकशी एक लोग प्रियकला है इसमें लकडी पर पीतल का तार जड़ा होता है मेन पूरी तार्शते के तारकशी घरेलू आवशकता रहती है जिसका परंपरा गत्स रूप से खड़ाओ जो की लपड़ी की सेंडल होती है खड़ाओ को सजाने के लिए उपयोग किया जाता है मेन पूरी तारकशी का ठीक है लास्ट है संबल हार्ण क्राफ्ट संबल हार्ण क्राफ्ट में मृत पश्वों से प्राप्त कच्चे माल का प्रयोग किया जाता है और ये शल्प पूरी तरीके से हस्त निर्मित होती है तो जो पश्वों मर जाते हैं उनके चमड़े या फिर उनके जो भी माल होता है कच्छा माल होता है उसका इस्तमाल करके ये संभल हान क्राप्त बनाया जाता है और इसको पूरी तरीके से हाथ से निर्मित किया जाता है ठीक है तो ये था दोस्तों जो भी हाल फिल हाल में उत्तर प्रदेश के साथ स्वक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् सच्छो सर्विच्छर का अगर हम मुद्देश की बात करें दोस्तों तो ये शहरों को फास्ट ट्रेक प्रतियसफर्दी तरीके से सतस्वक्षता और अफसिस प्रवंधन के लक्षु को प्राप्त करने में मदद करना है और इसके माध्याम से सच्छो सर्विच्छर ने स्वक करते हैं इससे जो है स्वक्षता तेजी से होगी ठीक है शेर होगी तो ध्यान रखेगा यह आवास सहरी मामलों के मंत्राले के द्वारा स्रू किया गया है कौन सा संस्क्रण इस साल 8.3 तो कब मनाया गया है तो देखा जैस हर सान्किक और आर्ठिक नियोजन की जो प्रोफेशर रहते दोस्तों जिनका नाम है प्रसान चंद्र महालोनोबिस इनके योगदान को सम्मानित करने के लिए हर साल देखा जायतों 29 जून को रास्टे सांखेकिक दिवस मनाया जाता है अगर हम बात करें प्रोफेशर महालोनोबिस के बारे में तो इन्होंने महालोनोबिस दूरी विक्सित किया है जो एक विंदू और वित्रड के बीच अंतर का आकलन करने के लिए एक सांखेकिक उपाय है ठीक है ध्यान रखेगा महालोनोबिस दूरी प्रोफेसर महाल अनोविस को देखा जाए भारतिय सांखेकिक के जनक की रुपे जाना जाता है अगर हम इस साल ठीके राष्टिय सांखेकिक डिवस के विषय के बारे में बात करें क्या थीम था क्या विषय था तो सतत विकास लक्षू की निगरानी के लिए राज संकेतक धाचो को रास्टिय संकेतक धाचे के साथ संवेखित करना ये इस साल का विषय था और हम बात करें राष्टिय सांखेकिक डिवस की सुरुवाद कब से हुई थी तो जो पहला वुस्व मनाय गया था 29 जून 2007 को मनाय गया था और इसी दिन से इस दिन के सुरुवाद की गई थी तो हमने देखा कि रास्टिय सांखेकिक के जनक जो है प्रोफेशर माहल अनोबिस उन्ही को सम्मानित करने के 29 जून को रास्टिय सांखेकिक दिवस मनाय जाता है कमेंट बाक्स में आपकुझे बताई कि कौँसा पंचवर्षी योजना माहल अनोबिस से सम्मंदित है ठीक है प्रोफेशर माहल अनोबिस सम्मंदित है आपकुझे कमेंट बाक्स में आंसर करें बात कर लेते हैं भारतिय सांखी के संस्था की, इसके स्थापना 17 दॉफ दिसंबर 1931 यानि की 17 दिसंबर 1931 को हुई थी, इसका मुख्याल है पक्षिम मंगाल की राज़ानी कोलकाता में है, वर्तमार में जो इसके निदेशक है वो प्रोफेशर संगमित्रा बंदोपाद्या ह जो है, वो यहां की इस समय निदेशक है, नोट पर देख लेते हैं, 29 जून को हम एक और दिवस मनाते हैं, जो कि अंतरास्थी उष्रकडिबंधी दिवस है, यानि की International Day of Tropics, यह भी हम 29 जून को ही मनाते हैं, ठीके और इस दिवस का बिसिकली उद्देश ही क्या है, कि उन सम समस्याओं को, ठीके जो पीशे समस्याओं जिनका सामना जो है, उष्रकडिबंधी छेतरों के द्वारा किया जा रहा है, उन समस्याओं को जागर करना, उसका निदान करना, उन्चुनोतियों के बारे में लोग को जागरूप करना, यही है अंतरास्थी उष्रकडिबंधी ये दिवस का मून उद्देश ठीक है तो ये था दोस्तों दिवस से समन्दित कुछ महत्पूर ठीक है कोश्यन अब बात करते हैं अगले प्रशन की अगला प्रशन है कि किस राज जी या केंदर सासित प्रदेश में वितस्ता सांसकतिक उस्सव महसव आयजित किया गया कहां क दोस्तों अगर आपको पता होगा वितस्ता जो की ये प्राचीन नाम है जहिलम नदी का वितस्ता जिन लोगों ने एंसेंट हिस्ट्री पढ़ा होगा ठीक है जिन लोगों ने वैदिक काल पढ़ा होगा उसमें वितस्ता के बारें पढ़ा होगा जो की वितस्ता प्राचीन नाम है जहिलम नदी का और जहिलम नदी जम्मू कश्मीर में बहती है तो जम्मू कश्मीर के स्रीनगर में वितस्ता सांस्कृत महसो का आयोजन किया गया ठीक है और ग्रिय मंत्री जो है अमिश्या इन्होंने स्रीनगर के संस्कृत मंत्राले के द्वारा जो आयोजित किया गय विशिष्टा से परिचित कराना जो कस्मीर के अपनी संस्कृती है जो उसकी विवित्ता है उससे पूरे देश को परिचित कराने के उद्देश से जो है संस्कृत मंत्राले ने वितस्ता महस्तो कायजन किया जिसके मुख्य अतिती थे दोस्तों केंद्री ग्री मंत्री अमिश एंसी क्युव है कि निम्न मेंसे कौन सा देश H1B वीजा धारकों के लिए open work permit योजना stream बना रहा हैं तो मेक्सिको बना रहा है फ्रांस बना रहा है कनाडा बना रहा है या फिर पेरू बना रहा है तो यह correct आंसर है C है कनाडा ठीक है तो कनाडा जो है वो एक योजना के अंतरगत खुली वर्क permit stream बना रहा है जिसके फल सरुप 10,000 अमेरिकी H1B वीजा धारकों को कनाडा में कारे करने की अनुमती मिलेगी H1B वीजा एक गैर प्रवासी वीजा है जो अमेरिकी कमपनियों को विशेशग्यता वाले विदेशिक करमचारियों की न्यूकती करने में सक्षम बनाता है इस कारे करम के अंतर कर देखें स्विक्रिती आवेदिकों को 3 साल तक कनाडा में work permit प्राप्त करेंगे जिसने उन्हें कनाडा में किसी पी न्यूकता के लिए कारे करने के सुभिता मिलेगी 3 साल लिए ठीक है विशेश रूप से तकनीकी उध्योग में अपने कुशल स्रमिको की कमी को दूर करने के लिए पूरी कर सके कोन कानाडा और इसके लिए एक रणमी दी सुरूक्या जिसका नाम है डिजिटल घुमन्तु रणनीती इसका लक्ष दुनिया भर के प्रतिभासाली वेक्तियों को अकशित करना है और यह जो घोशा की गए टोरेंटों के कोलिजन में टकनीकी सम्मेलन के दौरान किया गया था गुमन्तु रणनीती की तह देखा जाएव विदेशी स्रव्मिकों को कनाडा में 6 महिने तक की रहने के नुमति होगे तो 6 महिने तक जो है वो नॉमेटिक की तरह रह सकते है तो यह ध्यान रखेगा गुबंदु ठीक है यहाँ पे डिस्टल गुमन्तु रणनीती जो है वो स की जो मुद्रा है करिंसी वो केनेडियन डॉलर है और यहां की जो प्रधानवंत्री यो जस्ट्रीन टूडो जो है वो यहां के प्रधानवंत्री है तो दोस्तों ये था आज का हमारा 10 mcq अब बात करते हैं के दोस्तों facts of the day की अज का हमारा सबसे पहला facts है कि डिस्टल परिवर्तन को बढ़ावा देने के लिए डांस के बैंक के साथ 454 मिलियन डॉलर के समझोते पर हस्ताक्षर किया है किसने क्या है इंफोसिस ने किया है पंजाब के नए मुख्य सजीव के तौर पर न्यूक्त किया वाले पहले गेदबाज बन गया है नाथन लॉयन बन गया है वही हौकी इंडिया ने जूनियर महिला रास्ट्री टीम का मुख्य कोश न्यूक्त किया है किसे किया है तो उशार खंडकर को किया है तो दोस्तों यह था आज का हमारा जो है current affair उमीद करती हूं आपको अच्छ कर यह बल्कि अपनी प्रपरेशन में लग जाए फिर बलते दोस्तों अगले सेक्षन में तब तक की लिए वायम्त हाव गुड़ डे स्टी सेफ एंड इस्टे हैपी